आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल reMaKe EDUPath. विशेष शिक्षक की काउंसलिंग आरंभ हो गई है और document verification का कार्य शुरू हो गया है। तो इस वीडियो के माध्यम से हम जानेंगे कि वो कौन सा Step है और किस Step पे document verification के समय हमें सतर्क रहना है। यदि हम सतर्क नहीं रहे तो वो हमें पड़ सकता है भारी और हमें उसका खामियाजा बुरी तरह से उठाना पड़ सकता है। तो आइए इस वीडियो में हम देखते हैं कि वो सावधानी और वो कौन सा Step है। तो पहले Step की जब बात आती है तो पहले ये जानना पड़ेगा कि कौन-कौन से Step के द्वारा हमारा document verification होगा। तो आइए देखते हैं पहले उन स्टेप्स को। अगर पहले Step की बात करें तो पहले Step में हमारा ऑनलाइन अटेंडेंस होगा, जहां एसएमएस और एडमिट कार्ड दिखाकर हम अपना अटेंडेंस कराएंगे। यहां एक नई चीज इंट्रोड्यूस की गई है कि एडमिट कार्ड के द्वारा आपके सामने रख के आपका फोटोग्राफ्स भी लिया जा रहा है। उसके बाद आता है दूसरा Step. दूसरे Step में हो क्या रहा है कि आधार, थंब इंप्रेशन और फोटो का सत्यापन आपके दूसरे Step में कराया जा रहा है। उसके बाद होता है तीसरा Step. तीसरे Step में होता क्या है कि अलॉटेड काउंटर पे प्रमाण पत्र का सत्यापन होता है। इसी सत्यापन के समय आपको अपनी अलर्टनेस मोड को ऑन करना है, यानी आपको यहां से अपने आप को अलर्ट रखना है और आंख और दिमाग खुला रखना है, आपको हड़बड़ी नहीं दिखानी है। तो उसके बाद आते हैं चौथे Step पे। चौथे Step में होगा कि, कि प्रमाण पत्र का सत्यापन होगा और उसके बाद फाइनल सबमिट बटन क्लिक होगा। उसके बाद होता है क्या है कि पांचवा, पांचवें Step में होता क्या है कि फाइनल सबमिट बटन होगा। जब आपका ये सबमिट हो गया है तो फाइनल सबमिशन के बाद विवरण जो है वो आउटपुट जो है आपका वो दो प्रति में प्रिंट कराया जाएगा। उसके बाद छठा Step है कि विवरण जब दो प्रति में होगा वो दो प्रति में के विवरण में आपको एक प्रति पे शिक्षक हस्ताक्षर करेगा, दोनों प्रति पे शिक्षक हस्ताक्षर करेगा और नामित प्राधिकारी करेगा और त्रिस्तरीय कमेटी का सदस्य होगा वो करेगा। उसके बाद आता है सातवां Step. सातवें Step में होता क्या है कि एक हस्ताक्षर प्रति जो है शिक्षक को मिलेगा और कार्यालय में सुरक्षित रखा जाएगा। उसके बाद आठवां Step है और आठवें Step में जो आपने फोटोकॉपी स्वअभिप्रमाणित यानी सेल्फ अटेस्टेड दी होगी उसकी प्रति जमा की जाएगी। अब बताते हैं किस Step में आपको सावधानी बरतनी है। आपकी सावधानी जो है और दिमाग और अपने आप को हड़बड़ी स्थिति में नहीं रखनी है, वो आपका शुरू हो जाता है Step नंबर आपको तीन से, और Step नंबर तीन के बाद Step नंबर छह पे आपको ध्यान रखना है, यही आपका है। तो क्या करना है आइए देखते हैं और जानते हैं। जब आपको सबको ये जानकारी होनी चाहिए कि जब आपका सत्यापन हो जाता है तो फाइनल प्रिंट जब होता है तो फाइनल प्रिंट होके आपके सामने इस प्रकार का आपको डॉक्यूमेंट प्रिंट होके आता है, जिसमें आपको यहाँ फोटो लगा होता है, आपके डिटेल्स होते हैं, आपका डॉक्यूमेंट्स जो वेरीफाई किया गया है वो सारे का सारा होता है नौ आपको पॉइंट्स में। उसके बाद उसका वेरीफाई जो किया गया है तो वेरिफिकेशन स्टेटस होता है और ये वेरिफिकेशन स्टेटस जो है चार स्टेटस में बनता है। तो चार स्टेटस को हम थोड़ी देर में जान लेते हैं। अब हमको यह ध्यान रखना है कि हमारे डॉक्यूमेंट जो वेरीफाई हो रहा है उसका स्टेटस किस स्तर पे जा रहा है। तो आइए देखते हैं कि वो कौन-कौन से स्टेटस बन सकते हैं। चार प्रकार के स्टेटस बन सकते हैं। वेरिफिकेशन, यदि आपने सही मिलान किया होगा तो प्रमाण पत्र मिलान के पश्चात सही पाया गया, यानी फाउंड करेक्ट। वेरिफिकेशन दूसरा है, वेरिफिकेशन के दौरान प्रमाण पत्र मिलान के पश्चात संदेहास्पद तो वहां सस्पेक्टेड हो जाएगा। तीसरा है, वेरिफिकेशन के दौरान प्रमाण पत्र मिलान में फर्जी पाया गया तो क्या हो जाएगा, वो फर्जी वाला लिखा जाएगा। यानी वेरिफिकेशन के दौरान चौथा है, मूल प्रमाण पत्र आपको दिखाने में असमर्थ होगा, तो इस प्रकार का स्टेटमेंट यहाँ बन सकता है। यानी चार प्रकार के स्टेटमेंट वहां हो सकते हैं। तो इस स्थिति में अगर देखा जाए, ये जो हमारे सामने है, ये जिस शिक्षक का है जिसका document verification का स्टेटस इस प्रकार का है, यानी फाउंड करेक्ट, तो वो पूरा का पूरा उनका document verification सही है, यानी सारे के सारे उनके डॉक्यूमेंट वेरीफाई हो गए हैं, उन्होंने अपने ओरिजिनल दस्तावेज दिखाए हैं और हो गया है। इस तरह की स्थिति बनती है तब आप, अगर होता है तभी आप यहाँ दस्तखत करें, अन्यथा आपने सही दिखाया है और आपका स्टेटस, यानी सही दिखाने का मतलब है आपने अपने डॉक्यूमेंट को सही दिखाया है और आपके किसी एक डॉक्यूमेंट में इस पांच नंबर की तरह आ जाए। यहाँ क्या लिखा हुआ है, did not produce original copy, यानी चार नंबर पॉइंट यहाँ आ जाए। तो स्थिति क्या बन सकती है, कैसे गलत हो गया है? ये हो सकता है कि जो कर्मी वहां बैठा है उससे ह्यूमन एरर भूल से जो चार ऑप्शन जो होते हैं, क्योंकि वो ड्रॉप डाउन मेनू से उसको सेलेक्ट करने होते हैं, पहले पे फाउंड करेक्ट होता है, दूसरे पे आपको सस्पेक्टेड होता है, उसके बाद तीसरे पे क्या होता है, तीसरे पे आपको फर्जी का होता है और आपका चौथे पे होता है कि उन्होंने ओरिजिनल नहीं दिखाया। तो हो सकता है व्यक्ति है पहला सेलेक्ट करने की जगह चौथा सेलेक्ट हो गया हो। सावधानी आपको यही ध्यान रखनी है और देनी है, आपको ध्यान यही रखनी है और सावधानी यही देनी है। अब मान लीजिए कि आपने सारा का सारा डॉक्यूमेंट दिखाया तो आप में सब में डॉक्यूमेंट फाउंड करेक्ट होना चाहिए और आपने सही दिखाया है और आप में इस तरह का आ जाता है। तो ये कब आपको ध्यान रखना है, मान लीजिए प्रिंट निकल जा रहा है और आप देख रहे हैं कि सारा का सारा हमने सही दिखाया और आपको इस तरह का मिलता है, तो यहाँ दस्तखत ना करें, उस कर्मी को बताएं कि यहाँ दस हमने तो सही दिखाया तो आपने कैसे कर दिया। तो वो अगर होगा तो उस चीज को वो जिस भी प्रोसेस होगा उसको सही करेगा। आपको ध्यान यही रखना है कि आपका जो स्टेटस निकल के आ रहा है, वेरिफिकेशन स्टेटस जो प्रिंट हो रहा है, वो स्टेटस आपके किए गए कार्यों के अनुसार हो। हो सकता है ये जिस शिक्षक का, हो सकता है इन्होंने प्रोड्यूस नहीं किया हो, हो सकता है इन्होंने प्रोड्यूस किया हो और गलती से हो ये स्टेटस इस प्रकार का आ गया हो, तो आपको यहां ध्यान यह रखना है साइन करने से पहले कि आपके डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन का स्टेटस किस मोड में है, यानी आपने जैसे कराया है वैसा ही है कि उससे वेरी, वेरी कर रहा है। आपको ध्यान यही रखना है। तो इसी चीज को बताने के लिए, क्योंकि पांचवें में ये दिक्कत आई है और इस तरह की बातें बाहर से निकल के आ रही हैं कि कराया गया सही, लोगों ने, कर्मी ने अलग तरीके का कर दिया, कर्मी को बहुत सारे बुरे भले बातें उनको सुनाई जा रही हैं। ये जरूरी नहीं है कि कर्मी की ही गलती हो, हो सकता है उन्होंने प्रोड्यूस नहीं किया हो, लेकिन जिस तरह से बातें घूम रही हैं पूरी सोशल मीडिया में कि ये कर्मी की गलती है, तो कर्मी की गलती तो है ही, आपकी लापरवाही भी तो है कि आप साइन कर रहे हैं और आप में पांचवें नंबर में आपने कराया कुछ और यहाँ लिखा कुछ हुआ है। ध्यान तो आपको भी देना है, आप भी तो साइन कर रहे हैं, आपके साइन के बाद ही जो कर्मी आगे साइन करेंगे, यानी पदाधिकारी और कर्मी साइन करेंगे, करना तो पहले आपको है ना। तो आपको यही ध्यान देना है कि आपने अगर सही कराया है तो सारा का सारा फॉन्ट करेक्ट होना चाहिए और आपके स्टेटस के अनुसार होना चाहिए। तो यही है आपको बताने के लिए इस वीडियो का कंटेंट। तो इस वीडियो में इतना ही। यदि आपको वीडियो पसंद आया हो और पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि हम आपके लिए ही और लाभप्रद वीडियो ऐसे ही लेके आते रहेंगे। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। जय हिंद।